तो ये लगता है कि इस तरह से अगर इसको दबा दिया गया तो तफिर जमूरियत और ये सारी पार्लीमारी जमूरियत तो बेपारी हो जाएगा रियासित अलियाजाद साथ मैं ये कहता हूँ कि ये एक साज़श भी हो सकती है कि चुके अभी लोहा गरह में दो इदारों के दरमयान एक कन्फरंट्रेशन चार रही है तो मुमकरने कोई तीसरी ताकत भी इसमें हो सकती है जो इसको मजीद आग लगा रही हो लेकर अगर ऐसा नहीं है तो फिर इसके इशारे इनसाने सोचते हुए कि जी इसकी कड़िया कहीं साबका जो मामला चाहरा कहीं उससे तो नहीं मिलती तो इस हवाले से तो इन्वेस्टिगेशन होगी तो पता चलेगा कि कौन इसके अंदर मुल्विस है मैं चाहता हूँ कि आपसे ज्यादा से ज्यादा इस्तफादा हो सके एक और इश्यू भी आया है हसन रजासाब मैं आपसे ये एक्स या ट्विटर की वज़ा से को भी सलावती कहते हैं जी हकूमत सरकार का मौकफ है कि ये खत्रे में जाती है तो क्या ये कोई अजादी राय तायर है उसकी लिमिटेशन होनी चाहिए लेकिन ये वाकिए आप समय काई साब आजादी राय के अवाले से आईने पाकिस्तान बड़ा वाज़त तोर पर ये प्रोवाइड करता है कि अजादी राय की हक हासल है हर इनसान को जो इस मुमलकते खुदादाद में रहता है और आज वैसे बड़ा अच्छे ही हीरिंग हुई चीफ जिस्टस इसलामबाद हाई कोट ने सेक्री दाखला को भी आइनदाद पेश्टी पे बुला लिया चूंकि वो चैंट सेक्री की रिपोर्ट पे मुतमिन नहीं हुए और उनने वाज़ तोर पे कहा कि कोई रिजनिंग नी दी गई कि कौन सी ये एक्स और ट्विटर बंद करने से क्या क्या हो रहा है क्या क्या जो है वो किस किस चीज को नुकसान होने जा रहा है कम अजगम अभे पता चलना चाहिए तो वो ये के अची रिमूव चली है और पता होना चाहिए कि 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 आप ने ये सोशल मीडिया ट्विटर अकाउंट टैक्स क्यों बंद की है एक और इससे पहले जो अभी आपने क्वेस्चन पूछा था ये जो आज दमकी अमेद खात सुप्रीम कोट के मौज़ज जैसाबान को लाहूर हाई कोट के जजजित को और इसलामबाद हाई कोट के जजजित को मिले हैं तो इसमें काई साथ टाइमिंग बड़ी इंपार्टेंट है आप देखें कि जब ही सुप्रीम कोट आफ पाकिस्तान ने सुवो मोटर लेने का फैसला किया साथ ही जिए खात आने शुरू होगे कोई एडवेंचर करने वाला है या कोई त्नी से एकुवत है जो यह करने जा रही है इस लाइट पर लिस्टिकेशन दुरू है रेह सपाना जेने के लिए जो सीटे हैं तो क्या आई कोट आप अछ ले सकती है और वाहिं क्या है देखें यह तो जो किन्टेंट आफ कोट अडिनेंसे दोजार तीन और Constitution का अर्टिकल 204 उसमें High Court के पास Contempt of Court किसी भी शेरी के खिलाफ किसी भी अफिसर के खिलाफ जो भी Contemner है उसके खिलाफ अख्तियार है कि वो उसको प्रोसीड कर सकती है और मैं समझता हूँ कि ये तो केस के अवाले से आपने बता है मुझे उसके सरक्मस्टांसेज और फैक्स का नहीं पता लेकिन High Court ने अगर बुलाया है तो उसके पास ये अख्तियार है वो प्रोसीड कर सकती है ठीक होगे अच्छा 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 कि ये जो सलाएं मुद्द हुई है अब ये अमिरान खान साथ की जो है वो उमीदे बंद कहीं हैं बीटी आई वालुकी की शायद वो वो भी नवाज शरीफ साहब की तरह अल्टीमेटली वो आ जाएंगे बाहर एक मेरा ये सवाल औ जिस वक्त इन केसिस की सजा हुई तो उस वक्त दी मैंने ये अर्स किया था कि लगता है कि जो जाएच साहबान है ये इन्होंने इमरान खान साथ की फेवर की है क्योंकि जिस तरह प्रोसीजर डिफेक्ट से समय आए डिफेंस एविडेंस नहीं ली गई डिफेंस एविडे का मौका फराम नहीं किया गया जो कि एक मुल्जम का बुनियादी हक है प्रोसीक्यूटर नैप की जो स्टेट्मेंट है वो बड़ी सिग्निफिकेंस है इसमें उसकी कि उन्होंने कहा कि ये सेस्पेंशन आफ सेंटेंस का केस बनता है तो मुझे वही याद आ गया जिस तरह ने प्रोसीक्यूटर ने नवाज शरीफ साब के बारे में भी ये कहा कि इनका केस बनता है बड़ी होने का बनता है तो ये इंटर कुनेक्टेड है मेरा खाल है सेम रिलीव इमरान खान साब को मिला है जो कि मिया नवाज शरीफ साब को मिला है साइफर केस में भी इसी तरह से डिफेक्टिव और जिस तरह वो गुबईना तोर पर केह रहे हैं अब फेवर की गई है खान साथ जो प्रोसीडे के ताके आगे जाके केस पत्म हो जाए अजाए अजाथ साथ मैं समझता हूंके ये फेवर नहीं थी ये विद मेलाफ ऐड़ी है लेकन ला में ये उसको फेवर मिली है because of their mail of ID और वो कहते हैं न रश जिस्टिस करश जिस्टिस मैं समझता हूँ के जुलफकार ली भुटो का केस हो मिया नवाज शरीफ का केस हो इमरान खान का केस हो तो ये political victimization है और मैं समझता हूँ के एज पर ला उनको relief दिया जा रहा है ये कोई उनको favor नहीं की जारी it is their right जो उनको ला के अंदर provided है और उनको ये extend किया गया है यूँ ही लगता है रियासत अलियाजाद साहब और जनाब मौतम असम रजाजाद साहब कि पाकिस्तान के defining moment आ चुका है एक तरफ ये poly crisis एक तो आप दोनों मेरे मेरबान दोस्तों का बहुत शुक्रिया for very valuable contribution to my show लेकर नाजरीं ये defining moment है ये poly crisis जिसे कहते हैं last time का था किसी जगा पे आ गया था तो ये इस crisis से हम निकलना है और यहां ही हमने define करना है कि हम कौन है और हम क्या है एक ब्रेक है ब्रेक के बात वापस आएंगे तो बात करेंगे नून लीग के लोग खुद अपनी खुमत से ना खुश क्यूं है बड़ी मानी खेस बाते करें राना साथ जावेज गतीव साथ और नराजगी की बात करें तो क्या फिर वो वही कहानी दुराई जाएगी जो दुराई जाती रही है आप तक को जिसका भी आप अच्छा भी करेंगे ब्रेक बात रियास तरी अजान साथ आपने राइस सुनी जनाब असम रजाफा के साथ की भी एक तो ये धंकिया में इस लैटर भी आपा रहे हैं तो ये क्या लगता है कि इस तरह इस लिबरल डिमोकरेसी का जो ढाचा है उच खेल गया है आप इसे एक का समझे इसके क्या का रोटेशन होगी और ये इसके क्या असरात होंगे कि जुदीशनी जो है इस तरह से अगर इसको दबा दिया गया तो पिर जमूरियत और ये सारी पार्लिमारी जमूरियत और ये खेल तो बेपानी हो जाएगा रियास्त अलियाजाद साथ मैं ये कहता हूँ कि ये एक साज़श भी हो सकती है कि चुके अभी लोहा गरह में दो इदारों के दरमयान एक कन्फरंट्रेशन चार रही है तो मुमकरने कोई तीसरी ताकत भी इसमें हो सकती है जो इसको मजीद आग लगा रही हो लेकर अगर ऐसा नहीं है तो फिर इसके इशारे इनसाने सोचते हुए कि जी इसकी कड़िया कहीं साबका जो मामला चाहरा कहीं उससे तो नहीं मिलती तो इस हवाले से तो इन्वेस्टिगेशन होगी तो पता चलेगा कि कौन इसके अंदर मुलविस है